नाम धरमपाल, उम्र 119 साल, लेकिन चुस्ती ऐसी कि आज के युवाओं को भी पचारने की हिम्मत रखते हैं जी हाँ, हम बात करें हैं भारत के सबसे उम्र दराज धावक की, जो मेरट से चल कर फर्दबाद पहुंचे रहे हैं मेरट के गाओं डूंडा में 1897 में जन्मे धरमपाल सिंग भारत के सबसे बुज़ूर्ग धावक माने जाते हैं 119 बसंत पार कर चुके धरमपाल जन्माश्टमी की पूजा करने के लिए फर्दबाद के तिगाओं पहुंचे जहां उनसे उनकी इस उम्र में भी चुस्ती का राज जाना उनका कहना है कि वे भारत की तरफ से मलेशिया में भी दोड में जन्डा फरा चुके हैं और 200 मीटर की दोड में भारत के लिए गोल्ड मैडल लेकर आए हैं इतना ही नहीं आज भी वे यूवाओं को हराने का दम खम रखते हैं उन्होंने बताया कि उन्हें इस उम्र में खेलते हुए देश और विदेश में कई मैडल मिले हैं लेकिन भारत सरकार या राज्य सरकार की तरफ से अभी उनसे कोई संपर्क साधने नहीं पहुचा है इस बात का उन्हें मलाल भी है ले कहते हैं कि सरकारों को अपने बुजर्ग खिलाडियों को सहिजना चाहिए धरमपाल ने युवाओं को भी सीख देते हुए कहा कि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए दोड़ते रहना चाहिए और योग प्रणायाम मेडिटेशन भी करना चाहिए ताकि वे चुस्त दुरुस्त रह सके मुझे कोई परिशानी नहीं केवल सफर में चलने के बाद थोड़ी खांशी तो बन जाती है और मैं यदि एसी की किसी कमरे में किसी मकान में या किसी गाड़ी में हूँ तो फिर मुझे को बीमारी इसावित होने लगती है मनलब में मेरा परेजे में परेज आपके फैमली में कौन कौन है कितने बच्चे है मेरी फैमली में तीन लड़के यां कि पोषै बंब भिते भिश्ब के परिवार खंपन हैं परकोई नहीं पर उपानी पूई